पैगाम लेकर के आए हैं लालू जी का। डॉक्टर के सलाह पे ज्यादा घूमने से मना किया गया है, लेकिन लालू जी अभी भी तैयार हैं मोदी जी का दवाई करने के लिए। उनको कितना भी सताया जाए, डराया जाए, उनका बाल पक गया इनसे लड़ते लड़ते, लेकिन वो डरे नहीं, झुके नहीं।
लालू जी अभी भी ये लोग को सीधा करना जानते हैं, लेकिन क्या करें, अभी थोड़े बीमार हैं, उनको दवाई खाना होता है, इसी वजह से आज वो आपके सामने नहीं आए हैं। लेकिन लालू लालू जी को इनका असली दवाई जो है पता है। उनकी जो उजले बाल है वो इन्हीं लोग को ठीक करते करते तो हुए हैं। नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं news4nation. ऐसा कहना है tejashwi yadav का। कल rahul gandhi की bharat jodo nyay yatra का समापन रैली था और इस रैली में tejashwi yadav भी शामिल हुए। tejashwi yadav शामिल हुए, शामिल होने के साथ ही जनसभा को उन्होंने भी संबोधित किया और जनसभा में tejashwi yadav राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव को भी याद करते हुए नजर आए। उन्होंने जनसभा से कहा कि आज राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव आपके पास, आपके सामने खड़े होते, मौजूद होते, लेकिन उनकी तबीयत थोड़ी ठीक नहीं रहती है, इसी कारण आज वो वहां नहीं आए हैं, लेकिन हम उनका संदेश लेकर आए हैं और आप लोगों का उनका संदेश हम आज देते हैं। lalu yadav अच्छी तरीके से इनकी दवाई करना चाहते हैं। इनके जो सफेद बाल हुए हैं वो इनके साथ रहकर ही तो हुए हैं, इनके दवाई करते हुए तो हुए हैं। क्या कुछ lalu yadav को लेकर बोल रहे tejashwi yadav और किस तरीके से lalu yadav के संदेश के बारे में आम जनसभा को बता रहे हैं, चलिए हम आपको सुनवाते हैं उनकी पूरी बातों को।
और patna की जो रैली हुई, दस लाख से भी ज्यादा लोग आए patna में। जन विश्वास रैली हम लोगों ने किया। और आज का जो जन सैलाब देख करके फिर से मीडिया के लोग और भाजपा के लोग एनर्जी ड्रिंक पीना पड़ेगा। अरे डरने वाले लोग नहीं है यहाँ, हम लोग लड़ने वाले हैं, अपने लिए नहीं आपके लिए लड़ने आए हैं, आपकी लड़ाई लड़नी है। इसलिए हम ये पैगाम लेकर के आए हैं लालू जी का। डॉक्टर के सलाह पे ज्यादा घूमने से मना किया गया है, लेकिन लालू जी अभी भी तैयार हैं मोदी जी का दवाई करने के लिए। उनको कितना भी सताया जाए, डराया जाए, उनका बाल पक गया इनसे लड़ते लड़ते, लेकिन वो डरे नहीं, झुके नहीं। आज महाराष्ट्र में, खास तौर पे बंबई में राहुल जी ने निमंत्रण दिया और हम लोग यहाँ आए हैं। और यहाँ bihar के लोग भी काफी बड़ी तादाद में बसते हैं। हम रउआ लोग इनके भी कहते नहीं, बच के रहिए भाजपा के लोग से। ये लोग गोबर को भी हलवा दे करके पड़ोस देता है।
इतना झूठ बोलते हैं। हम तो पहले भी कई बार कहे हैं।